छठी क्लास में पढ़ने वाली एक लड़की के पेट में अचानक से काफ़ी तेज दर्द होने लगता है और रोते हुए अपने मैडम के पास जाते हैं। मैडम को कहती है, मैडम, मेरे पेट में काफ़ी तेज का दर्द हो रहा है। उस मैडम ने उसको दवा दे दिया, लेकिन दवा देने के बाद भी उस लड़की को बिल्कुल आराम नहीं होता। तब उस लड़की को उसके घर छोड़ दिया जाता है, यानी जाने दिया जाता है। जैसे वो घर पहुँचती है, घर पहुँचने के बाद बार बार दरवाज़ा खोलने के प्रयास कर रही थी, लेकिन दरवाज़ा खुल नहीं रहा होता। लेकिन काफ़ी देर बाद जब दरवाज़ा खुलता है तो माँ भी सामने निकल के आती है, उसके ताऊ जी का बेटा भी एक कमरे से निकलता है। जब लड़की ने इस दृश्य को अपने आँखों से देखा तो इस बात को लेकर के किसी से कुछ भी नहीं बताया, चुपचाप रही, शांत रही, लेकिन अगली अपनी माँ से कहा, ये तो शायद तुम गलत कर रहे हो।
माँ को अपने ही ताऊ के बेटे के साथ आपत्तिजनक स्थिति में देख लेती है, तब उसने
और जैसे ही इस बात की जानकारी उसके ताऊ जी के बेटे को पता चल जाते तो उसके भाई ने उसको काफ़ी डांटता है, फटकारता है।
वो लड़की डर जाती है, घबरा जाती है और इस बात को दोबारा कभी किसी से नहीं कहता तो अच्छा नहीं।
तो अगर भविष्य में किसी और को अगर ये बात तुमने बताई तो तुम्हारे से, लेकिन लड़की के ही सगे बड़े भाई को जब ये बात पता चलता है कि माँ का और उसके ताऊ जी के बेटे के साथ दोनों के आपत्तिजनक रिश्ते हैं, अवैध संबंध है, तो उस बात को लेकर के लड़का थोड़ा सा घबरा जाता है, परेशान हो उठता है। ना तो माँ से कुछ कहता है और ना ही वो अपने भैया से, यानी ताऊ जी के बेटे से कुछ कहता है। लेकिन इस लड़के की गूंज न केवल इस घर तक ही सीमित थी, बल्कि आसपास के लोगों को भी धीरे धीरे पता चल जाता है। और जैसे ही बाहर की बातें जब अंदर घर लौट करके आती है, तब उस लड़के ने अपने ही माँ के इस रिश्ते के ऊपर ब्रेक लगाने की कोशिश की, अपने माँ के कदमों के ऊपर ही रोकने के प्रयास किया और यहीं से एक भयानक कत्ल हो जाता है। और इस कत्ल के बारे में जब लोगों को पता चलता है तो पता चलता न केवल एक कत्ल ही होता है, बल्कि पूरे रिश्ते को भी शर्मसार हो जाता है, रिश्तों को भी कत्ल होता है।
है कि
जब पुलिस घटनाक्रम का खुलासा करती है तो लोगों को यकीन ही नहीं होता कि कोई आखिरकार ऐसा कैसे कर सकता है। नमस्कार, मेरा नाम जितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Study Safar Tak. वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज की जो सच्ची घटना आपको बताने वाला है, ये हरिद्वार का घटना होता है और हरिद्वार का एक थाना लगता है कनखल।
एक जनवरी 2024 की दोपहर करीब दो ढाई बजे के आसपास पुलिस
दरअसल हम आपसे ये को एक सूचना मिलती है, खबर मिलती है कि बैरागी कैंप के पास जो गंगा का किनारा है वहाँ पर एक लाश पड़ी हुई है। लाश को देखने के लिए जैसे मौके पे पहुँचती है पुलिस, पुलिस उस लाश को अपने कब्जे में लेकर के सीधा पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेजती है और उस शव जो होता है, जो लाश होता है, उसको पहचानने की प्रयास किया जा रहा था। तो पता चलता है कि इसी थाने में सुबह में दस बजे में एक महिला से कहा जाता है कि हमको एक लाश मिले, क्या तुम देख करके बता सकते हो कहीं ये तुम्हारे बेटे की लाश तो नहीं है?
महिला वो अपने ने बेटे की गुमशुदगी दर्ज करवाई होती है। उस महिला को बुलवाया जाता है,
महिला ने जैसे ही सूचना मिली, रोते हुए बिलखते हुए सीधा पोस्टमार्टम रूम पहुँचती है। वहाँ जाने के बाद आ, उस लाश को देख करके कहती है ये तो मेरा ही बेटा है। माँ का रो रो करके बुरा हाल हो जाता है। सोचने पे लोग मजबूर होते हैं कि आखिरकार इसकी किसने हत्या किया होगा। अब पुलिस के लिए भी यही सवाल होता है, उसके माँ के लिए भी यही सवाल होता है और इसकी छोटी बहन जो होती है उसके लिए भी। और जहाँ जहाँ ये खबर धीरे धीरे फैल रही थी, सभी इसी सवाल का तो जवाब ढूंढ रहे थे कि आखिरकार इस सत्रह साल के लड़के का किससे दुश्मनी हो सकती है, इसको किसने मारा होगा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से ये पता चलता है कि सर में कोई भारी वस्तु से मारा गया, साथ ही गला भी दबाया गया और इसके बाद उसकी हत्या की गई है।
पुलिस ने माँ होती है संयोगिता संयोगिता से पूछताछ की जाती है कि आखिरकार तुम्हारा बेटा कब घर से निकला था, क्यों निकला था, कहाँ गया था, क्या बात थी। तो उसने कहा कि मेरा जो जेठ जी का लड़का है जिसका नाम अमित कटियार होता है, वो इकतीस दिसंबर 2023 की शाम करीब सात बजे के आसपास घर से निकले थे ताकि बाजार से कुछ खरीदारी कर सके, उन्हें कपड़े लेने थे, उन्हें जूते लेने थे। और जैसे ही पुलिस को ये बात पता चलती है तो लड़का भी पास में ही होता है, उससे पूछा जाता है कि तुम कहाँ कहाँ गए थे। तब अमित कटियार पुलिस के पास साथ जाता है, साथ जाने के बाद उस दुकान के ऊपर भी जाता है जहाँ से खरीदारी की गई थी, जहां जहां वो रहे थे, रुके थे, ठहरे थे, वहां वहां पूरा दृश्य दिखाते हैं। लेकिन वो दिखाने के बाद भी अब पुलिस जो है इस समझ नहीं पा रही थी आखिरकार इसका कत्ल किया किसने। पुलिस को लगता है कि पहला सस्पेक्ट कोई और नहीं बल्कि यही अमित कटियार है। यही पुलिस ने फिर से हिरासत में लिया अमित कटियार को, और जब उसको हिरासत में लेने के बाद दबाव दे करके पूछताछ करते हैं, जो तब उन्होंने जो कहानी बताते हैं तो उसको सुनने के बाद हर कोई के पैरों के तले जमीन खिंच जाता है। दरअसल अमित कटियार कहता है कि कई साल पहले उसके चाचा जी यानी उनका देहांत हो गया था, उनकी मौत हो गई थी और उनके चाचा नगर निगम हरिद्वार में नौकरी होती है, कर्म, कर्मचारी होते हैं, उनकी जगह यानी संयोगिता को नौकरी लग जाती है चाचा के मरने के बाद। जब उनकी नौकरी लगती है संयोगिता की, तो एक रविदास बस्ती होती है, वहीं पर वो चाची रहा करते थे और वहीं पे वो जो है सो एक जेठ जी का जो अमित कटियार भी अपना घर होता है। अमित कटियार का जब उसी के पास घर होता था तो जब उसका मन होता था तब अपने चाची के पास जाता था और तारीफ करते करते एक बार कब चाची का नजदीक आ गया वो इस बात को उसको पता ही नहीं चला। चाची काफी नजदीक आ चुकी थी। जैसे ही आपस में दोनों नजदीक आते हैं, दोनों के बीच में फिजिकल रिलेशन होने लगते हैं। जब मन होता था तब एक, एक दूसरे के साथ संबंध बनाते थे, एक दूसरे के साथ आ, काफी खुश रहा करते थे। लेकिन एक दिन जो लड़की जो होती है संयुक्ता की बेटी, जब वो छोटी होती है तब उसकी नजर पड़ जाती है अपनी माँ के ऊपर और उसकी बेटी ने इस बात का ऐतराज किया, विरोध किया, तो उस लड़के ने यानी अमित कटियार ने अपने ही बहन को धमकाया काफी और कहा अगर भविष्य में किसी से अगर किसी ने कुछ कहा तुम तो तुम्हारे लिए ये अच्छा नहीं होगा। कुछ समय और बीतता है, लेकिन उस लड़की ने इस बात की कभी विरोध नहीं किया। उसने अपनी आंखों से अपनी माँ को एक बार नहीं कई बार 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 अपने भैया के साथ शारीरिक संबंध, फिजिकल रिलेशन बनाते देखा और चुपचाप रहती थी, सहमी रहती थी, डरती थी। लेकिन एक दिन एक इसके बड़े भैया यानी जिसका नाम क्रिस होता है, उसको पता चल जाता है कि ताऊ जी के बेटे के साथ माँ के अवैध संबंध है। माँ विधवा हो चुकी थी और माँ विधवा माँ को अपने ही भतीजे से प्यार हो जाता है। इसको होता है इधर अपने भतीजे को अपने चाची से प्यार होता है, तो ये अनैतिक रिश्ते के लोगों को भी धीरे धीरे पता चल जाता है।
बारे में आसपास
जब कुछ समय बीतता है तो संयुक्ता कहती है कि तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, यानी अपने भतीजे से कहती है कि तुम परेशान मत हो, हमारे पास एक जगह है, वहां पर भी एक घर बनाते हैं और वहां घर बनवाने की जो जिम्मेदारी होती है अमित कटियार को दिया जाता है। घर बन करके पूरा तैयार हो जाता है अमित कटियार और उसकी जो चाची होती है विधवा चाची, वो नए वाले मकान में मिलते थे और इससे किसी को कोई ऐतराज भी नहीं होता, इस बात को किसी को पता भी नहीं चलता था। लेकिन 31 दिसंबर 2023 को इन दोनों ने ऋषिकेश में जाकर के नया साल मनाने की प्लानिंग कर रखी थी और जैसे ही इसके बेटे को इस बात की जानकारी होती है तो इस बेटे ने इस बात का ऐतराज किया, विरोध किया। उसने कहा, माँ, तुम बदनामी बहुत करवा चुकी हो, अब तुम यहाँ से कहीं नहीं आगे जाओगी, नया साल कहीं नहीं मनाओगी, घर पे रहोगी। जैसे ही अमित कटियार को ये बात पता चलती है, उसे काफी दुख होता है, काफी तकलीफ होता है कि मैंने कहा, मैंने होटल भी बुक करा दिया, हमें कहाँ कहाँ रहना, कहाँ कहाँ ठहरना, क्या क्या करना है, सारे प्लानिंग करके, लेकिन इस क्रिस ने जो उसका भैया होता है, ये सारी की सारी प्लानिंग फेर पे पानी फेर दिया। इसलिए एक प्लान बनाया, अपने चाचे से कहा कि मैं भैया को कुछ खरीदारी कराने के लिए लेके जा रहा हूँ बाजार। तभी उसको ज्वालापुर में लेकर के जाता है, वहां उसे जूते दिलवाता है, कपड़े दिलवाता है और कपड़े दिलवाने के बाद जो दूसरा मकान होता है मिश्रपुर के अंदर, वहां पहुंच जाता है। वहां पहले से ही दोस्त उसके साथी हुआ करते, एक राहुल एक विशाल, ये चारों लोग बैठ करके इत्मीनान से वहां पे दारू पीते हैं, शराब पीते हैं। जब चारों को काफी नशा हो जाता है तो राहुल और विशाल कहते हैं कि भाई ज्यादा रात भी हो चुकी है और नशा भी काफी चढ़ चुका है, अब मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ। यानी राहुल विशाल तो वहां से निकल जाते हैं, लेकिन अब रहते हैं अमित कटियाल और उसके छोटा भाई जो होता है क्रिस, वो जो चाची का बेटा होता है। और जब उसको ये लगता है कि हमारी ये जिंदगी में रोड़ा बन रहा है, आफत बन रहा है और बार बार ये अपनी मम्मी के कदमों पर ब्रेक लगाने की कोशिश कर रहा है, तभी उस नशे की हालत में जब होता है तभी वो रस्सी उसके गले में डाल देता है और गले में डालने के बाद दबाने की कोशिश करता है, तब वो लड़का रोता भी लगता है, चीखता चिल्लाता, कहता है मैं तुम्हारा भाई हूँ और अपील करता है कि भैया तुम ऐसा मत करो। लेकिन वो नशे की हालत में था, इसीलिए वो अपने भाई का विरोध भी नहीं कर पाया और वो रस्सी से उसका गला दाबकर उसकी मौत हो जाती है उसी टाइम। तो अमित जो है उस लाश को, क्रिस की लाश को लेकर के बैरागी एक कैंप होता है गंगा किनारा, तो ऊपर से फेंकने से पहले उसके कई सर पे काफी पत्थर जैसे चीजें, मजबूत चीजें उसके सर में मारता है और उसके लाश को खाई में धकेल देता है, ताकि लोगों को ऐसा लगे या पुलिस को जांच में ऐसा लगे जैसा कि एक हादसा इसके साथ हुआ। लेकिन पुलिस जो है सो इस हादसा होने के बाद जो जो कत्ल करने के बाद जो वहां से सीधा अपने चाची के पास वो पहुंचता है अमित कटियाल रात के एक बजे के आसपास। चाची पूछती है कि क्रिस क्यों नहीं आया, तो कहता है कि वो अपने दोस्तों के साथ सुट्टा लगा रहा है, इसीलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, हो सकता है वो जब चाहे तब आ जाएगा। अब इसके बाद उसने चाची के साथ वो कई घंटे तक बिताता है, काफी देर साथ रहता है, यहाँ से वो फिर चला जाता है। जब वो सुबह दिन निकल आता है तब चाची अपनी भतीजी से पूछते हैं कि क्रिस रात भर नहीं आया, क्या तुमने उसे देखा है? तब ये चाची और भतीजे जो है, यानी भतीजा चाची के साथ मिल करके जो तमाम लोगों से बातचीत भी करते हैं, पूछते हैं, फोन भी करते हैं, ढूंढने का नाटक भी करते हैं, लेकिन पुलिस ने जो अपने तरीके से सख्ती दबाव देती है पूछताछ की, तो इस घटनाक्रम का खुलासा होता है। जब पुलिस इस घटनाक्रम का खुलासा करती है लोगों को यकीन ही नहीं होता है कि आखिरकार भतीजा अपने ही भाई की हत्या कैसे कर सकता है, वो भी अपने चाची के प्यार में, अपनी चाची की मोहब्बत में, चाची के प्रेम में। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। साथ ही लोगों की कोशिश है पुलिस की इस घटनाक्रम में अगर कोई और शामिल है तो उसे भी किसी कीमत पे बख्शा नहीं जाएगा। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं था, बल्कि आपको दिल दुखाना नहीं था, बल्कि आपको जागरूक करना था, आपको सचेत करना था। आपको बताना है कि आप इस तरह के अनैतिक रिश्तों को न तो समाज ही इजाजत देती है और न ही कानूनी रिश्ते को इजाजत देती है। और ऐसे रिश्ते को जो ज्यादा दिन टिक भी नहीं पाते रिश्ते, और इस रिश्ते के भीतर भी ऐसा ही कुछ हुआ कि ये रिश्ते मुश्किल से छः पाँच छः साल तक ही चल पाया और दोनों के आपस में शारीरिक संबंध थे और आपस में अनैतिक रिश्ते थे। और जब लोगों को पता चला था, जमानों को भी पता चल जाता है और जमाना इस चाची के ऊपर भी और उसके भतीजे के ऊपर भी थू थू करता है। दोस्तों देखते रहिए। जय हिंद, जय।